Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज मैं एक सब्जी आपको बता रही हूँ जो है sabj do pyaaja, और ये खाने में बहुत टेस्टी है, आप जरूर ट्राई कीजिएगा। तो इंग्रेडिएंट्स शेयर करती हूँ आपसे। ये देखिए, मैंने दो बड़ी प्याज को ऐसे स्लाइस कर लिया है और उसको आधा घंटे से पानी में भिगा दिया है और अब इसको पानी से निकाल लेंगे हम। ये मैंने आधा शिमला मिर्च ली है हरे रंग की, और बेल पेपर लिया है रेड, हाफ ली है उसको भी आधा लिया है और इस तरह से काट लिया है। एक प्याज को हमने बारीक चॉप कर लिया है, दो Long ली हैं, ये आप देख सकते हैं, और दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। सात से आठ काजू को मैंने उबाल लिया है, आठ से दस करी लीव्स हैं, वन फोर्थ कप कॉर्न है, एक गाजर का है जिसका मैंने डाइस कर लिया है, जिसको ऐसे कट कर लिया है, और अस्सी ग्राम के करीब मैंने पनीर लिया है, यानी टोटल मिलाकर ये एक कप के करीब सब्जियां हैं। ये देखिए, मैंने इनको कॉर्न को और कैरेट को बॉईल कर लिया है। ये एक टेबलस्पून मैंने टोमेटो केचप लिया है, सॉल्ट नमक स्वाद के अनुसार लेंगे। आधा टेबलस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला लिया है, वन फोर्थ चम्मच। ये मैंने आधा चम्मच छोले मसाला यानी एम डी एच का या कोई भी आप जो कंपनी यूज करते हैं, चना मसाला लिया है। एक चम्मच KhasKhas ली है, आधा चम्मच जीरा लिया है, और ये आधा चम्मच मैंने चीनी ली है, शुगर, और दो टमाटर को मैंने इस तरह से कट लगा के ब्लांच कर लिया है। ये देखिए, इसकी स्किन निकाल के हम इसकी प्यूरी बनाने वाले हैं। वन फोर्थ कप हमने कर्ड लिया है, कश्मीरी मिर्च ली है कलर के लिए, और दो टेबलस्पून Oil मैं यूज कर रही हूँ। ये प्याज का पानी निकाल के हमने इसको ऐसे कपड़े में सुखा लिया है। ये हमने दो टेबलस्पून Oil ले लिया है, इसको गरम करना रखते हैं, और इसमें सबसे पहले डालेंगे हम ये जीरा, दो Long डाल देंगे हम इसमें, इसका फ्लेवर अच्छा आता है। इस तरह से बनाकर जरूर देखिएगा आप ये सब्जी। और इसमें डालेंगे हम ये प्याज, और इसको अब हम भूनेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे भूनना है। तो ये देखिए, जैसे ये स्किन है ना टोमेटो की, हमने निकाल के इसमें डाल लिया है। अब हम इसको करते हैं ग्राइंड, और देखिए इस तरह की ये प्यूरी बन गई है, यानी ब्लांच करने के बाद टोमेटो की प्यूरी इस तरह से बन जाती है। और आइए प्याज चेक कर लेते हैं। तो हमारा प्याज भी जो है वो भुन गया है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गया है। ये हम काजू डाल देंगे जो हमने बॉईल करके रखे हैं, पार बॉईल किया है इनको, इसको डाल देंगे। साथ में हम डालेंगे ये KhasKhas, इसको भी हम भूनेंगे।
इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें ये जिंजर गार्लिक पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट। मैं कोशिश करती हूँ कि टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ आपके पास लेकर आऊँ, बस आप लोग यूं ही अपना प्यार देते रहिए। इसको करेंगे मिक्स। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो आप तक पहुंच सकें। बहुत अच्छी सी खुशबू इसमें आ रही है और इसको हम एक दो मिनट और भूनेंगे। ये देखिए, ये भुनना शुरू हो गया है। और आप अगर मेरी रेसिपी को शेयर करेंगे, बनाएंगे तो आप बता पाएंगे कि कैसी है रेसिपी। खाली देखने से पता नहीं चलता है। हमने जो प्याज को आधा घंटा पानी में भिगो के रखा है वो इसलिए कि प्याज का जो तीखापन है ना वो निकल जाता है और ग्रेवी में वो तीखापन उसका नहीं आता है, तो मीठा मीठा प्याज का फ्लेवर आता है और वो बहुत अच्छा लगता है। तो इसको भुन गया है, अब हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और ठंडा होने की इंतजार करते हैं। ये देखिए आप पास से ऐसे भुनना चाहिए। तो ये ठंडा होगा तब तक हम ये सेम पैन हमने ले लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं थ्री टेबल स्पून Oil. ये बहुत अच्छी सब्जी बनेगी, कई आपके गेस्ट आए तो जरूर बनाकर देखिएगा, उनको खिलाइएगा। थ्री टेबल स्पून हमने इसमें Oil डाल लिया है। अब हम इसमें कटा हुआ प्याज जो हमने एक तरफ रखा था डाल देंगे। ये हमने बारीक चॉप करके एक तरफ रखा था और जो है दूसरा है वो हमने गोल्डन ब्राउन कर लिया है। इसको हम भूनेंगे और इसके साथ डा, डालेंगे हम इसमें करी लीव्स। इनकी खुशबू, इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसको मिक्स करेंगे और ये देखिए प्याज हमें बस बिल्कुल थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, थोड़े से पिंकिश हो जाएं। और ये मैं दिखाऊं आपको, ये मैंने पेस्ट जो है वो तैयार कर लिया है। जो मैंने आपको ये दिखाया था ना मसाला भून के प्याज भूना था, वो तैयार हो गया है। तो वो इसमें हम डाल देते हैं। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट है और इसको करेंगे हम अच्छे से मिक्स। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और मिक्सी में भी गैस को हमें थोड़ा धीमा रखना है। मिक्सी में के जार में भी हम थोड़ा सा पानी डालते हैं अभी जरा, और इसको निकालेंगे इसके अंदर से और ये पानी मिक्स करके भी हम इसमें इसको डाल लेंगे। और मैं यहाँ आपको बताना चाहूंगी कि आपको इसमें पानी डाल के ही पीसना है। थोड़ा सा पानी आप डाल लीजिए, खाली प्याज जो है वो नहीं पिसेगी क्योंकि इसमें KhasKhas भी है। इस तरह से करके अब हम इसको मिक्स करेंगे।
ये आप पहले भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा red chilli powder one teaspoon के करीब यूज कर रही हूँ, धनिया पाउडर और गरम मसाला। ये आप, मैं भूल गई, ऑयल में पहले डालना है और फिर इसको पेस्ट को डालें तो ये अच्छा कलर देगा और खुशबू देगा। बट अगर आप इस समय डालें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें इसको तब तक भूनना है जब तक ये घी ऑयल छोड़ ना दे। चना मसाला इसमें डाल देंगे, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आने वाला है। स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे और ये जो टोमेटो प्यूरी हमने बनाकर रखी है उसको डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। और ये जो शुगर है, चीनी बहुत थोड़ी है पर ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, नहीं तो आप स्किप कर दीजिए। और इसको अब हम अच्छे से भूनते हैं। और देखिए जब ग्रेवी का ये पानी सूख जाए, इस तरह से सूख जाए, इसमें पानी ना रहे, तब हम इसमें डालेंगे ये दही कर्ड वन फोर्थ कप और हाई फ्लेम करके इसको पकाएंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे फटाफट। हाई फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। ये देखिए, इसको मिलाने के बाद आप नमक भी टेस्ट कर लीजिए। देखिए अगर आप हाई फ्लेम पे पकाएंगे ना तो ये फटेगा नहीं कर्ड जो है। देखिए बिल्कुल अच्छे से स्मूथली मिक्स हो गया ना। अगर दही खट्टा नहीं है आपका तो आप वन फोर्थ कप ही लीजिए, और अगर खट्टा है तो बिल्कुल हाफ क्वांटिटी कर दीजिए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि दही जो है उसका टेस्ट कैसा है। ये देखिए जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें इसको और थोड़ी देर भूनना है। और आप देख रहे हैं ना, देखिए ऑयल छूटना शुरू हो गया है, मसाला जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है ऐसे। तो ये इसका पहचान है कि हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें टोमेटो केचप ऐड कर रहे हैं। आप मेरे मेजरमेंट के हिसाब से सब्जी बनाकर देखिएगा, बिल्कुल इसी तरह से परफेक्ट मेजरमेंट लीजिए और बनाइए। ऐसा हो नहीं सकता कि आपकी सब्जी टेस्टी ना बने, बस आपको भूनने का ध्यान रखना है। तो एक नई सब्जी के साथ, और अब हम डालेंगे इसमें ये कैप्सिकम, इनको मिक्स करेंगे और साथ में डालेंगे हम इसमें ये बॉइल्ड की हुई गाजर, कॉर्न और पनीर, और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। लग रही है ना यमी? आप बनाकर जरूर देखिए। मैं बार बार कहती हूँ, जब तक आप बनाएंगे नहीं तब तक आपको टेस्ट का पता नहीं चलेगा। इसको करते हैं अच्छे से मिक्स। अब दो तीन मिनट हमें सौते करते हो गया है, यानी कैप्सिकम हमारी पक जाए। ये ऑयल देखिए छूटना शुरू हो गया है, देख रहे हैं ना आप, जगह जगह ऐसे ऑयल दिख रहा है। तो ये आप ऐसा मत सोचिए कि ऐसा ही रखेंगे, थोड़ा सा और कैप्सिकम सॉफ्ट हो जाए उसके बाद हमें जितना ग्रेवी चाहिए उतना हम वाटर इसमें ऐड करेंगे, पानी ऐड करेंगे।
अब हम ऐड कर रहे हैं इसमें ये पानी। जितनी ग्रेवी चाहिए उतना हमें पानी डालना है। इसको करते हैं मिक्स। देखिए उबाल आ गया है, ग्रेवी अच्छे से पक गई है और अब हम इसकी गार्निशिंग करते हैं। एक चम्मच घी लेके मैंने इसमें तीन कलियां लहसुन की काट के डाल दी और ये थोड़ा सा अब हम डाल रहे हैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर और इससे करेंगे अब हम गार्निश। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। ये देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। और वन टेबलस्पून क्रीम से हम इसको गार्निश कर देंगे और इसको हरे धनिया की पत्ती से सजा देंगे। तो लग रही है ना टेम्पटिंग? देखिए कितनी सुंदर, कितनी टेस्टी यम्मी सब्जी बनकर तैयार है। जरूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching.